प्यारे बच्चों नमस्कार ज्यान सिंधू कोचिंग क्लासेज में आप सभी का स्वागत है कक्षा दसके विद्यारतियों आपका इस वर्ष जो है वो नया यानि की आप आराम से हमारे साथ रहिए हम आपकी समस्याओं का हल करेंगे मैं आपको सारे पाठों के प्रश्नोत्तर करवा दूंगा जो जो आने हैं ठीक हो चाहे बहुबिकल्पी हों चाहे पैसेज पर बेज्ट बेज़न सब करवा देंगे चलिए आज मैंने बना दी है आपके न्यूयर के लिए इस सेसन के लिए तो आप लेश्ट देखिए आराम से मैं आपको ऐसे पढ़ाऊंगा कि आपके प्रशन बहुत अच्छे से समझ में आएंगे इस के प्रशनोतर चलिए तो यह वाले जो हम प्रशनोतर लेकर कnamrina हैं तो यह वाले जो वाले जो इंसर हैं यह आक जो बूक में है यानि जप्रफ सब्रबारते हैं वहां उसके जो एक्सायजस में दिए वह वह वाले है यहीं से बनते हैं आपके एक्जाम में questions ठीक है तो पहला question आपके सामने है कि who does lancho have complete faith in which sentences in the story tell you this यानि कि मैं आपको इसकी हिंदी भी बता दू ताकि आपको ज्यादा समझ में आए who does lancho have complete faith in यानि lancho का पूर्ण बिश्वास किसमे था who does lancho have complete faith in यानि faith माने होता बिश्वास complete faith, complete faith मतलब पूर्ण बिश्वास तो lancho का पूर्ण बिश्वास किसमे था और फिर है which sentences ऐसे कौन से वाक्य हैं जो in the stories कहानी में tell you this जो तुमको यह बताते हैं यानि कहानी में ऐसे कौन से वाक्य हैं जो इसके बारे में आपको बताते हैं तो आप उत्तर दिजेगा क्या उत्तर दिजेगा लेंचो हैड complete faith in God लेंचो ने इश्वार पर पूरा विश्वास किया दिस sentences which the sentences which which यहां पर आप सी यह लिख लिजे यार में थोड़ा सा यहां पर गलत होगा है लिखने में which so you which लिखना ठीक है वीच लिखना वीच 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 नहीं है न यहां पर हूई चैप वीच शो दिस आर यानि की वाक्य यह दिखाते हैं की the sentences which show this are sentences जो दिखाते हैं God he wrote God यानि भगवान he wrote उसने लिखा if you don't help me यदि आप मेरी help नहीं करेंगे मेरी मदद नहीं करते हैं my family and I will go hungry this year तो इस वर्स मैं और हमारा पूरा परिवार भूखा रहेगा ठीक है तो यह वाला आप अंसर लिख दिए दूसरा प्रसंद देखिएगा why does the postmaster send money to Lencho why does he sign the letters God यानि की postmaster Lencho को पैसा क्यों भेजा the postmaster why does the postmaster send money to Lencho postmaster ने Lencho को पैसा क्यों भेजा और why does he sign the letter God और क्यों उसने उस पत्र में भगवान के हस्ताक्षर किये ठीक है तो आप उत्तर दिएगा कि the postmaster send money to Lencho postmaster ने धन भेजा कि इसको Lencho को so that इसलिए कि his faith in God remains alive and firm because यानि postmaster ने उसको पैसे इसलिए भेजे ताकि भगवान पर उसका विश्वास बना रहे और वो उससे पूरी तरह बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ because he was completely moved by it यानि because मतलब क्योंकि वो इससे completely moved by it देखे भईया इसकी एगर PDF चाहिए तो मैंने description में link दे दिया है वहां से आप download कर लिजे ठीक है क्योंकि क्या था क्योंकि वो इससे पूरी तरह Lencho से प्रभावित हुआ था when postmaster reads the letter of Lencho to God he becomes serious यानि जब postmaster ने भगवान को दिया गया लिंचो का पत्र पढ़ा तो क्या हो गया become serious वो बहुत गंभीर हो गया and decides और निर्णय लिया to answer उत्तर देने का the letter बने पत्र का and to maintain the faith of Lencho in God और और उसने क्या फैसला किया कि लिंचो का भगवान में बिश्वास बनाए रखने के लिए वो क्या करेगा कि ही collect money with the help of his employees वह अपने employee जो है यानि जो अपने employee मतलब करमचारी जो है तो उसे क्या करेगा collect money वह अपने पैसे इकठा करेगा help of his उसकी मदद के लिए and friends and science the letter God any friends से अपने पैसे इकठा करेगा और भगवान अक्षर का हस्ताक्षर कर देगा ठीक है भगवान के नाम का हस्ताक्षर कर देगा समझे आगे देखे तीसरा question क्या गह रहा है तीसरा question है देखे टेलिग्राम जॉइन कर लिए वहां पर भी हम PDF दे देते हैं ठीक है और इसके बाद हम आपको जो टाइप मैटर मैंने खुदी टाइप किया है वह question answer करवा देंगे और comprehensive पैसे करवा देंगे इसके बाद आपके objective questions और long questions करवा देंगे यानि तीन चार पार्ट में आपको वीडियो मिलेगे यह नहीं कि मैं एक ही वीडियो में सब कुछ दे दूंगा बहुत ज्यादा material होता है एक chapter का तो ये एक तो किसने बहँता का है ना तुदिकत इस बात की है यहाँ पर कि आपको इसमें थोड़ा सा लंबा मैटर पढ़ना पड़ेगा चीजें बहुत ही छोटी-छोटी आती है बहुत लेकिन मैटर ज्यादा लंबा पढ़ना पड़ता है पेपर आपका ये बहुत सरल होता है इसका ठ did Lancio try to find out who had sent the money to him, why not? यानि कि याल लिन्चो नी ये पता करने का परयास किया कि पैसा किसने भेजा, क्यों भेजा और क्यों नहीं भेजा? ठीक है, तो क्यों और क्यों नहीं? तो no, आप क्या लिखेंगे, कि यहाँ पर प्रस्न पूछा जा रहा क्या लेंचो ने ये पता लगाने का प्रियास किया कि पैसा किसने भेजा और यदि हाँ तो क्यों अगर नहीं तो क्यों नहीं तो नो नहीं आप एंसर देंगे नहीं लेंचो ने ये कोशिस नहीं कि कि किसने उसे पैसे भेजे हैं विकास क्योंकि ये निवर सस्पेक्टेड दी प्रजेंस आफ गॉड क्योंकि क्या था क्या था फो ये कभी वो क्या करता है मतलब उसने पता लगाने की कोशिश नहीं किया कि उसको पैसे किसने भेजे हैं क्योंकि उसे कभी भगवान की उपस्थिती पर संदे नहीं था ठीके और उसको ईश्वर पर पूर बिश्वास था, complete faith था he could not even imagine, वो कभी सोच भी नहीं सकता था कि it could be someone else other than God, who would send him the money वो कभी सोच नहीं सकता था, कि ये ईश्वर के अलावा कोई भी ऐसा भेखती हो सकता जो उसको पैसा भेजेगा, so he strongly believed, इसलिए उसने द्रठता से मान लिया that God की God ने had sent money, God ने पैसा भेजा है, भगवान ने पैसा भेजा है to him money, उसको for his help in his problem, उसकी समस्या के समाधान के लिए चौथा प्रस्न देखिए, who does Lencho, बहुत अच्छा प्रस्न है, विचार पर आधारित ये प्रस्न है आप देखेगा, who does Lencho think has taken the rest of the money, लेंचो के अनुसार बचा हुआ पैसा किस ने लिया, who does Lencho think has taken the rest of the money, यानि बचा हुआ, रेस्ट मने बचा हुआ पैसा, किस ने लिया लेंचो ने क्या सोचा, मतलब लिंचों के अनुषार बचा हुआ पैसा किस ने लिया होगा और इस ऐर किया है और यान रखें कि याद करें कि परिष्टियों का विंग इस कहानी का अप्रतियाशित भाग है ठीक है यानी उसकी आशा नहीं की गई इसमें विंग की दिस्टेसे यह कहानी नहीं लिखी गई है एन आयरेनिक सिचेशन इसे स्ट्रेंज और एम्यूजिंग विकाज इस दा अपोजिट ऑफ आफ वाट इस एक्सपेक्टेड यानि कि व्यंग्यात्मक परिस्तिती अजीब और मनोरंजक है क्योंकि जो प्रत्याशित है उसका विप्रीत होता है यानि बिल्कुल प्रत्याशा के विप्रीत है आशा नहीं की गई थी कि ऐसा व्यंग भी इसमें नहीं थोगा तो आपको ये बताना है कि लेंचो के अनुसार पचा हुआ पैसा किसने लिया इस परिस्तिती में थोड़ा सा व्यंग्यात्मक ता यहां पर हसी की बात आगई है वह हसी की बात आपको बतानी है तो आप देखे लिंचो तिंक्स बैट लिंचो तिंक्स बैट लिंचो लिंचो को लगता है लिंचो विचार किया that he the post office employees जो डाक करमचारी है have taken the rest of money उन्होंने बचा हुआ पैसा ले लिया है विकास क्योंकि he had demanded a hundred पीसोज क्योंकि उसने सव पैसे मांगे थे फ्राम गॉड भगवान से बट ही गॉड ओनली सब्तर सेवेंटी पैसे बर लेकिन उसको सब्तर पैसे ही प्राप थे इन दी लिटर पत्र में और उसको पूर्ण बिस्वास था कि भगवान ऐसे मिस्टेक कर नहीं सकता है इसलिए उसने क्या किया मतलब इसलिए वो मानता है कि पोस्ट आफिस वाले पैसे चुरा लिये हैं ओडि आयरे ऑडियर इजिए आयरेनी मतलब बना या फरिक बंग्याद मकता यह है कि लेंचो सस्पेक्ट दोज लेंचो सस्पेक्ट दोज लेंचों ने सस्पेक्ट दोज उन पर संदेह किया प्युपिल हुँ है इन हीज प्राबलम तु मेंटेन हिस फेज फेजिन गॉड यही निए लेंचों ने उसपर उन पर संका किया, जिन लोगों ने उसकी समस्या में लेंचों की मदद करनी चाहिए, और उसके भगवान के विश्वास को बरकरार रखना चाहा, उस पर उसे क्या किया, उस पर उसने सक्गिया, शंका की यही बिडंबना है यही आईरनी है ठीक है पांचवा और अंतिम प्रश्ण नहीं अंतिम नहीं छे प्रश्ण आपके हैं तो आर बेर प्यूपिल लाइक लेंचो इन दे रियल वर्ड क्या वास्तविक संसार में क्या वास्तविक संसार में लेंचो जैसे लोग मिलते ह और दियर प्यूपिल लाइक लेंचो इन दे रियल वर्ल्ड क्या इस वास्तविक संसार में सच्चे संसार में सच मुझ के संचार में संसार में जो है लेंचो जैसे क्या लोग मिलते हैं वो किस प्रकार का व्यक्ति है आपके अनुसार प्रशन का उत्तर देने के लिए आप जो है उत्तर देने के लिए निम ने लिखित एक बॉक्स दिया हुआ है तो उसमें सटीक शब्दों का चैन कर लो तो ग्रीडी, नैव, स्टपीड, अन्ग्रीडफुल, सेलफिस, क्यामिकल और यह क्या है अन्कॉइशनी ठीक है अब आप इनके इतने वर्ड लेकर के आप उत्तर दीजिएगा तो it is next to impossible to find a person like Lencho in the real world Lencho जैसा व्यक्ति संसार में खोजना असंभ हो है क्योंकि Lencho as he is an unquestioning क्योंकि यह निर्विवाद है, unquestioning है इसमें कोई प्रस्ण की बात नहीं है यह निर्विवाद है कि and never kind of person यानि वो एक kind मतलब दयालू यानि भोले किसम का बैखती है he is not stupid वो मूर्ख नहीं है if he does not know that who has sent him money or how a letter get reached to God वो मूर्ख नहीं है लेकर वो नहीं जानता है कि उसने पैसा भेजा है या कोई पत्र बिना किसी पते के भगवान तक कैसे पहुंचा है वो यह नहीं जानता लेकिन वो भईया मूर्ख नहीं है बस सीधी सी बात है without any address यानि किसी पते के भगवान पत्र कैसे पहुंचेगा it is his faith in God वो जानता है वो उसका यह इश्वर में बिश्वास है in real world pupillar selfish वास्तविक संसार में लोग क्या है selfish हैं स्वार्थी है and greedy और लाल्ची है on the other hand on the other hand और दूसरी और लेंचो इस टोटली लवेबल and different और दूसरी तरह दूसरी तरफ से दूसरी तरफ से एक लेंचो जो है वो पूरी तरह से प्यारा है लवेबल है और different यानि भिन्हे अलग है ठीक है आगे देखिए अंतिम प्रशन देखिएगा कि there are two kinds of conflict in the story between humans and nature and between humans themselves how are these conflicts illustrated यानि कहने का ताथ पर ये है कि कहानी में दो प्रकार का संगर्स है there are two kinds of conflict conflict माने होता है संगर्स तो इस कहानी में दो प्रकार का संगर्स है एक between humans and nature एक मानो और प्रकृति के साथ and between humans themselves और एक मानो के मध्य में आपस में themselves मतलब आपस में how are there conflicts illustrated ये दोनों संगर्स किस प्रकार से illustrated अर्थात वरनित किये गए है तो आप दिखेगा conflict between humans and nature is illustrated मनुश्य और प्रकृति के बीच में संगर्स की व्याख्या ठीक है तो गॉन्फिक्ट बेट्वीन humans and nature मनुश्य और प्रकृति के बीच संगर्स की इज इस इलुस्ट्रेटेड बाई दा वरनित मतलब याख्या बाई दिस्ट्रक्शन आफ लेंचोज क्राप बाई हो हेल स्टॉर्म ठीक है हेल स्टॉर्म at the time when he was expecting a good rain to have good harvest as that was the only hope he had so he had for his earnings कहने का मतलब ये है कि उस समय ओला वरष्टी द्वारा लेंचो के फसल के नश्ट होने से होती है इस संगर्स की सुरुवात जब वो अच्छी बारिश की उम्मीद कर रहा था क्योंकि वो उसकी कमाई का एक मात्र क्या थी उम्मीद थी he worked very hard to feed his family यानि वो अपने परिवार का भरन पोशन करने के लिए बहुत कठिन परिश्रम करता था बट नेचर लेकिन प्रकृती ने turned violent and destroyed everything लेकिन प्रकृती ने प्रकृती कैसी हो गई हिंसक हो गई violent हो गई and सब कुछ destroyed everything destroyed सब कुछ नस्ट कर दिया conflict between humans and humans मनुष्य और मनुष्य के बीच के संघस का चित्रन is illustrated by the hack of faith shown by Lencho in Postmaster when Lencho demanded money from God and Postmaster and his friend sent money to Lencho without even knowing him यानि कि अब यहां पर आप मनुष्य और मनुष्य मनुष्य के भी संघस का चित्रन एक Postmaster में लिंचो द्वारा दिए गए दिखाए गए विस्वास की कमी से होता है जब लिंचो ने भगवान से पैसों की मांग की और Postmaster उसके दोस्तों ने भी उसे जाने बिना लिंचो को पैसे भेजे और जबकि लिंचो ने उन्हें कुछ रासी लेने के लिए दोसी ठेहराया था है ना उनको क्या कहा था बदमासों का जुन्ड बगरा कहा था ठीक है चलिए बहुत-बहुत धन्यवाद है आज जुडने के लिए और यह आपको पीडिया डाउनलोड करनी है भीया तो आप जो है टेलिग्राम जॉइन कर लिजे या मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है उसके माध्यम से आप डाउनलोड कर लिजे बहुत-बहुत धन्यवाद जो भी इंपॉर्डन चीजे हैं मैं आपको देता रह करा टृब है रहता है रpeesतना चैंपनलोडो वगशवरन खालोडो क Spray करते हैं मैं लिएन कर वेमन लिएन कर दोह थएगगर मैं वार उले धाना सुवर से हां